Hello friends, welcome back to my channel Gain Brain with Himanshi Rishi. आज की इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे एजुकेशन फील्ड से रिलेटेड इंपॉर्टेंट current affairs, ठीक है। और ये आपको न्यू current affairs देखने को मिलेंगे जो कि हाल ही में अक्टूबर नवंबर के एजुकेशन फील्ड से न्यू current affairs आपको इस वीडियो में देखने को मिलेंगे। सो बेसिकली ये पार्ट ट्वेंटी फिफ्थ है इस सीरीज़ का। इससे पहले मैं और भी पार्ट्स लेकर आ चुकी हूँ। अगर आपने कोई पार्ट मिस कर दिया है तो आप मेरी प्लेलिस्ट में जाके देख सकते हैं। प्लेलिस्ट का लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में भी डाल दिया है। Educational current affairs के नाम से प्लेलिस्ट है, आपको सारी वीडियोस इस सीरीज़ की इस प्लेलिस्ट में मिल जाएगी। So without wasting any time, let's get started with the questions. But before that, let me just remind you, अगर आप मेरे चैनल पे न्यू हैं या फिर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, please do subscribe it. Moreover video पसंद आए ज़रूर लाइक करिएगा, एंड में ज़रूर बताइएगा, कमेंट सेक्शन में फीडबैक दीजिएगा वीडियो आपको कैसी लगी। First important question, Operation Sesha, which was launched recently, aims to curb the illegal trade of. I know ये एजुकेशन से रिलेटेड नहीं है ये क्वेश्चन, बट बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये। इस क्वेश्चन में हमसे पूछा गया है, हाल ही में एक ऑपरेशन सेशा करके स्टार्ट किया गया था, लॉन्च किया गया था, तो ये किसकी इलीगल ट्रेड को होने से रोकने के लिए था? चार ऑप्शंस दिए हैं, टॉर्टोइसेस, टिम्बर, एग्जॉटिक बर्ड्स या फिर टस्क। टस्क मतलब जो हाथी के दांत होते हैं। आपको मैंने पहले भी बताया है, अगर आपने एनालिसिस देखा होगा previous year questions का, ज़्यादातर क्वेश्चंस education current affairs से पूछे जाते हैं, बट आपको दो से तीन क्वेश्चंस नॉर्मल current affairs से भी देखने को मिलेंगे। और वो ऐसे नहीं है कि काफ़ी डीप में, कुछ जो इम्पोर्टेंट चीज़ें हुई होगी हाल ही में उन्हीं से चीज़ें आपको देखने को मिलेगी क्वेश्चंस में। सो ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन मुझे लगा, इसलिए मैंने इसको रखा। सो ऑपरेशन सेशा, टिम्बर, टिम्बर मतलब लकड़ी, इसकी इलीगल ट्रेड को रोकने के लिए स्टार्ट किया गया है। Next question, which institution along with Tel Aviv University, Israel developed an aerogel absorbent to remove trace pollutants from waste water? हमारी एक इंडियन यूनिवर्सिटी ने एक तेल अवीव यूनिवर्सिटी जो कि इजराइल की है, इसके साथ मिलकर एक इन्होंने एमओयू साइन किया है, ठीक है। किस लिए किया है कि जो हमारे पॉल्यूटेंट्स है, पॉल्यूशन में जो भी पार्टिकल्स है जिसकी वजह से पॉल्यूशन बढ़ रहा है, उसको कम कर सके वेस्ट वाटर से। तो कौन सी इंस्टीट्यूशन ने हाथ मिलाया है इस तेल अवीव यूनिवर्सिटी इजराइल की? A IISc Bengaluru, B IIT Madras, C IIT Delhi या फिर डी आईआईटी खड़गपुर। सो जो इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर है वो है option B, that is IIT Madras. Next, where is the National Institute of Hydrology NIH located? National Institute of Hydrology कहाँ पर स्थित है, लोकेटेड है? रुड़की, शिमला, गुवाहाटी या फिर चेन्नई। सो, जो इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर है वो है option A, that is Roorkee. Next important question है, National Unity Day is celebrated to commemorate the birth anniversary of which leader? National Unity Day किसकी बर्थ एनिवर्सरी पे मनाया जाता है, कौन से लीडर की? पहली बात तो ये किस दिन मनाया जाता है ये हमें पता होना चाहिए। Thirty first October, National Unity Day thirty first October को मनाते हैं। और चार ऑप्शंस है, किसके बर्थडे पे मनाते हैं? महात्मा गांधी के, जवाहरलाल नेहरू जी के, सरदार वल्लभ भाई पटेल जी के या फिर डॉक्टर बी आर अंबेडकर के। आई होप आप सभी को ये आंसर पता होगा। इस क्वेश्चन का जो करेक्ट आंसर है वो है C option, that is Sardar Vallabh Bhai Patel. Next question, which North East institution received a 5G laboratory from the government of India? एक नॉर्थ ईस्टर्न इंस्टीट्यूशन है, ठीक है, उसने 5G laboratory, 5G lab government of India से रिसीव करी है। कौन से इंस्टीट्यूशन ने, उसका नाम हमें बताना है। NIT Mizoram, B option North Eastern Regional Institute of Science and Technology, C North East Institute to Management and Technology या फिर एनआईटी सिक्किम। सो जो इस क्वेश्चन का करेक्ट उत्तर है वो है ऑप्शन ए। हाल ही में एनआईटी मिजोरम ने 5G लैब को रिसीव किया है। कहाँ से? गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने उन्हें ये दी है कि आप वहाँ पे 5G स्टार्ट करिए। Next question, which country is undertaking a project to create the world's most powerful laser called Vulcan 2020? Important है ये क्वेश्चन। कौन सी कंट्री ने ये प्रोजेक्ट स्टार्ट किया है वर्ल्ड की मोस्ट पावरफुल लेज़र जिसका नाम है वुल्कान 2020, इसको बनाने का प्रोजेक्ट किस कंट्री ने स्टार्ट किया है? चाइना ने, यूके ने, इसराइल ने या फिर यूएसए ने? सो, जो इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर है वो है option B, UK, that is United Kingdom. इन्होंने हाल ही में एक प्रोजेक्ट स्टार्ट किया है मोस्ट पावरफुल लेज़र का। आपको लेज़र का नाम भी पूछा जा सकता है, क्या है? वुल्कान 2020।
Next question, very important. Bharatiya Bhasha Utsav, a 75 day long event to celebrate Indian languages, was started in which city? So हाल ही में एक भारतीय भाषा उत्सव स्टार्ट किया गया है जिसमें इंडिया की 75 लैंग्वेजेस को सेलिब्रेट किया है, ठीक है। और ये फर्स्ट टाइम कौन सी सिटी में स्टार्ट किया गया है उसका हमें नाम बताना है। चेन्नई, लखनऊ, कोची, वाराणसी। सो जो इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर है वो है option B, that is Lucknow. So हाल ही में लखनऊ में भारतीय भाषा उत्सव में कितनी लैंग्वेजेस को सेलिब्रेट किया है? 75 लैंग्वेजेस को। तो सारे ही इंपॉर्टेंट पॉइंट्स है, जगह का नाम, कितनी भाषाएँ, इस उत्सव का नाम, ठीक है। Very important question. Malpura, Sujangarh and Kuchaman city are the newly formed districts of which state? तीन सिटीज़ को फॉर्म किया गया है, ठीक है, नई सिटी बनाई गई हैं। हमें बताना ये तीनों सिटी कौन से स्टेट में, कौन से राज्य में नई तीन सिटीज़ बनाई गई हैं, तो उन उस राज्य का, उस स्टेट का हमें नाम बताना है। पंजाब, गुजरात, राजस्थान या फिर उत्तराखंड। सो जो इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर है वो है option C, that is Rajasthan. So हाल ही में राजस्थान में तीन सिटीज़ को न्यू बनाया गया है जिनका नाम है Malpura, Sujangarh and Kuchaman. Ministry of Agriculture partnered with which department to develop Krishi Decision Support System, Krishi D double S? So हाल ही में मिनिस्ट्री ऑफ एग्रीकल्चर ने किसी और मिनिस्ट्री के साथ पार्टनरशिप की है, किस लिए? एक इन्होंने सपोर्ट सिस्टम बनाया है जिसका नाम है कृषि डिसीजन। सो हमें बताना है कौन सी दूसरी मिनिस्ट्री के साथ मिनिस्ट्री ऑफ एग्रीकल्चर ने पार्टनरशिप की है, उसका हमें नाम बताना है। So department of science technology, department of space, department of commerce या फिर Indian computer emergency response team. So हाल ही में department of space and ministry of agriculture ने पार्टनरशिप करी है, किस लिए? कृषि डिसीजन सपोर्ट सिस्टम को बनाने के लिए, ऑब्वियसली एग्रीकल्चर को इम्प्रूव करने के लिए इन्होंने ये पार्टनरशिप करी है। सो आपको दोनों एजेंसीज के नाम पता होने चाहिए, ठीक है।
Next question, which state is encouraging the use of pipe composting as a part of Swachhata Hi Seva campaign? कौन सा एक ऐसा राज्य है जो कि पाइप कंपोस्टिंग के ऊपर फोकस कर रहा है, ठीक है, और किस स्कीम के अंदर? स्वच्छता ही सेवा कैंपेन के अंदर। तो हमें उस स्टेट का नाम बताना है। चार ऑप्शंस हैं हमारे पास, झारखंड, असम, मध्य प्रदेश, महाराष्ट्र। सो जो इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर है वो है option number B, that is Assam. So Assam pipe composting के ऊपर फोकस कर रहा है, किस कैंपेन के अंडर? स्वच्छता ही सेवा कैंपेन। सो क्वेश्चन घुमा फिरा के आपसे किसी भी तरीके से पूछ सकते हैं, आपको सभी ही इससे बाहर कुछ नहीं आएगा। जो हमने चीज़ें पढ़ी हैं कि इस क्वेश्चन में स्टेट पूछी जा सकती है, कैंपेन का नाम, या फिर क्या वो कर रहे हैं, जैसे कि पाइप कंपोस्टिंग, ठीक है। सो आपको क्वेश्चन घुमा फिरा के देखने को मिल सकता है एग्जाम में। सो इस क्वेश्चन का बी करेक्ट आंसर है। Next question, Kongthong which bagged best tourism village bronze award 2023 is located in which state? So Kongthong को हाल ही में बेस्ट टूरिज्म विलेज का ब्रॉन्ज अवार्ड मिला है फॉर द ईयर 2023। हमें बताना है ये जो गांव है, ये जो विलेज है, कौन सी स्टेट से बिलोंग करता है? असम, मेघालय, अरुणाचल प्रदेश या फिर मणिपुर। सो जो इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर है वो है option B, that is Meghalaya. So आपको अवार्ड पता होना चाहिए, ब्रॉन्ज दिया है, विलेज का नाम पता होना चाहिए, Kongthong best tourism village award इसको मिला है, कहाँ से बिलोंग करता है? मेघालय से। सो, आज की वीडियो में बस इतना ही था। आई होप ये वीडियो आपको पसंद आई हो, वैल्यूएबल लगी हो। पसंद आई हो ज़रूर कमेंट सेक्शन में बताइएगा कैसी लगी। Thank you so much for watching. Have a good good day.